नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Realme G T Master Edition five G versus Realme eight Pro का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो G T Master Edition में छह पॉइंट दो सात इंच जबकि Realme eight Pro में छह पॉइंट तीन दो इंच की लेंथ मिलती है। विड्थ की बात करें तो G T Master Edition में दो पॉइंट आठ नौ इंच जबकि Realme eight Pro में दो पॉइंट नौ एक इंच की विड्थ मिलती है, जो कि सेम जैसी ही है। बात करें थिकनेस की तो G T Master Edition में ज़ीरो पॉइंट तीन एक इंच जबकि Realme eight Pro में ज़ीरो पॉइंट तीन दो इंच की थिकनेस मिलती है, जो कि सेम जैसी ही है। अब बात करते हैं वेट की तो G T Master Edition में एक सौ चौहत्तर ग्राम्स जबकि Realme eight Pro में एक सौ छिहत्तर ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो कि सेम जैसा ही है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही सुपर AMOLED की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही बीस रेशियो नौ मिलता है। डिस्प्ले साइज की बात करें तो G T Master Edition में छह पॉइंट चार तीन इंचेस जबकि Realme eight Pro में छह पॉइंट चार इंचेस मिलती है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन दोनों फ़ोन में सेम ही ten eighty by two thousand four hundred मिलता है। Screen to body ratio G T Master Edition में पिचासी दशमलव तीन एक प्रतिशत जबकि Realme eight Pro में तिरासी दशमलव तीन दो प्रतिशत मिलता है। बात करें P P I density की तो G T Master Edition में चार सौ नौ पिक्सेल प्रति इंच जबकि Realme eight Pro में चार सौ ग्यारह पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि Mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो G T Master Edition में चार कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि wide angle primary camera, ultra wide angle camera, macro camera देखने को मिलता है। और Realme eight Pro की बात करें तो इसमें भी हमें चार कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि wide angle primary camera, ultra wide angle camera, macro camera और आखिर में मोनो कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो G T Master Edition में नौ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और Realme eight Pro की बात करें तो उसमें ग्यारह डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो G T Master Edition में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि सात डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं और Realme eight Pro में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें आठ डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं।
आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम C P U, G P U, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले सी पी यू, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। जी पी यू की बात करें तो G T master edition में Adreno six hundred forty two L जबकि Realme eight Pro में Adreno six hundred eighteen मिलता है। चिपसेट की बात करें तो G T master edition में Qualcomm Snapdragon seven hundred seventy eight G और Realme eight Pro में Qualcomm Snapdragon seven hundred twenty G मिलता है। बात करें रैम की तो दोनों फ़ोन में सेम ही दो वेरिएंट देखने को मिलता है और दोनों फ़ोन में सेम ही छह गीगाबाइट आठ गीगाबाइट की रैम मिलती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो दोनों फ़ोन में सेम ही दो वेरिएंट देखने को मिलता है और दोनों फ़ोन में सेम ही एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट की स्टोरेज मिलती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी की बात करें तो G T master edition में नहीं है, जबकि Realme eight Pro में अप टू दो सौ छप्पन गीगाबाइट्स है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में Android we eleven देखने को मिलती है। Battery G T master edition में चार हज़ार तीन सौ एम ए एच जबकि Realme eight Pro में चार हज़ार पाँच सौ एम ए एच देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही तीन कलर्स ऑप्शन देखने को मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो G T master edition में दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि छह गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ पच्चीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस, आठ गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ सत्ताईस हज़ार चार सौ अस्सी रुपीस में मिल जाता है। वहीं अगर बात करें Realme eight Pro की तो उसमें दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि छह गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस, आठ गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस में मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो Realme G T Master Edition five G में चार फ़ायदे और एक नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें Realme eight Pro की तो उसमें आठ फ़ायदे और तीन नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फ़ोन सेम ही है। मेन कैमरा में Realme eight Pro आगे है। फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है। परफॉर्मेंस में दोनों फ़ोन सेम ही है। दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Realme G T five G है जो कि सैंतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिलता है। दूसरा Oppo Reno six है जो कि इकतीस हज़ार आठ सौ नब्बे रुपये में मिलता है। तीसरा Xiaomi Mi eleven X है जो कि उनतीस हज़ार आठ सौ नब्बे रुपये में मिलता है। और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Realme X seven Max है जो कि चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीज़ में मिलता है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।